Photoperiod, Sunlight. सो हम लोग उन फैक्टर्स को पढ़ रहे थे जो किसी भी जगह के फ्लोरा एंड फौना की डाइवर्सिटी को अफेक्ट करते हैं, और उसमें हमने जो Relief वाले फीचर्स हैं मतलब कि Land एंड Soil वो पढ़ चुका है। साथ ही साथ हमने जो क्लाइमेटिक ग्रुप है मतलब वो वाले फैक्टर्स जो क्लाइमेट के अंदर आते हैं उन फैक्टर्स को भी हमने स्टार्ट किया था लास्ट वीडियो में, और उसमें हमने टेम्परेचर जो है उसको डिस्कस किया था कि किस तरीके से अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टेम्परेचर होने के कारण वहाँ पे हमें अलग तरीके के प्लांट्स एंड एनिमल्स मिलेंगे। अब हम दूसरा फैक्टर पढ़ते हैं, वो है Photoperiod या फिर Sunlight का। देखो फोटो का मतलब होता है लाइट, ठीक है। सो Photoperiod मतलब किसी जगह पे कितने पीरियड के लिए, कितने टाइम के लिए Sunlight आती है। The variation in duration of sunlight at different places is due to differences in latitude, altitude, season and duration of the day. अब अलग-अलग जगहों पे जो Sunlight है वो कितने टाइम के लिए आएगी। किसी जगह पे Sunlight बहुत ज़्यादा टाइम के लिए आएगी, किसी जगह पे Sunlight इतनी तेज़ नहीं होगी जितनी, मतलब इतनी तीखी नहीं होगी, किसी जगह पे जो Sunlight है वो मान लो ज़्यादा टाइम के लिए आ रही है बट बहुत तेज़ नहीं है, चुभने वाली धूप नहीं है। हो सकता है किसी जगह पे क्या हो, जो सूरज है वो बहुत ही कम टाइम के लिए दिख रहा है बट बहुत ही तीखी जो Sunlight है वो आती है, है ना। तो मतलब कि अलग-अलग जगहों पे हमें अलग-अलग तरीके की Sunlight जो है वो देखने मिलेगी। किसी जगह पे बहुत ज़्यादा टाइम तक Sunlight मिलती है, हो सकता है कोई जो दूसरी जगह है वहाँ पे बहुत ही कम टाइम के लिए Sunlight आती है। तो ये जो Sunlight है, कोई जगह कितने टाइम के लिए Sunlight रिसीव करेगी या कितनी धूप उसे मिलेगी, ये बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। जैसे कि लैटिट्यूड, अब ये तो हमें बहुत अच्छे से पता है कि अगर हम लैटिट्यूड्स की बात करें तो अर्थ में जो इक्वेटर के ऊपर tropic of Cancer and equator के नीचे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, मतलब ये जो ट्रॉपिकल एरिया है ये सबसे ज़्यादा जो हीट है, Sunlight है, वो रिसीव करता है। तो जैसे जैसे हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर जाते जाएंगे और नीचे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से नीचे जाते जाएंगे, वैसे वैसे जो एरियाज हैं वो Sunlight कम रिसीव करने लगेंगे। मतलब कि वो एरियाज जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से नीचे और tropic of Capricorn, tropic of Cancer से ऊपर आते हैं, उनको जो है Sunlight कम रिसीव होने लगेगी, ठीक है। और ये किस वजह से हो रहा है? लैटिट्यूड के बेसिस पे। तो जैसे जो एरिया जिस लैटिट्यूड पे पड़ता है उसके बेसिस पे ही उसको Sunlight मिलेगी। अगर कोई एरिया, अगर कोई देश जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेके कैप्रिकॉर्न के बीच में रहता है, मतलब ट्रॉपिकल एरिया में रहता है, तो वो एरिया बहुत ज़्यादा Sunlight रिसीव करने वाला है। जैसे कि जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हो गई, इंडिया का भी जो सदर्न पार्ट है वो बहुत ज़्यादा Sunlight रिसीव करता है, ठीक है। और जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे, मतलब कि हायर लैटिट्यूड्स पे जाते जाओगे, वैसे वैसे जो Sunlight है वो कम होने लगेगी, ठीक है।
और दूसरी जो फैक्टर है Sunlight रिसीव होने का वो है ऑल्टीट्यूड। हम कितनी ऊंचाई पे हैं, हम जितनी ऊंचाई पे होंगे उतनी तीखी धूप होगी। जैसे आपने कभी देखा होगा कि पहाड़ों पे जो लोग हैं वो चश्मा वगैरह लगाते हैं, जब पहाड़ों की चोटियों पे जाते हैं तो वो चश्मा लगाते हैं, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे जो एकदम चोटी वाली जगह है वहाँ पे जो धूप रिसीव होती है ना वो बहुत ही तीखी होती है। उसको अगर आप मतलब वो अगर जब पत्थरों पे गिरती है या जब बर्फ़ पे गिरती है, जो पहाड़ की चोटी पे बर्फ़ है, जब उस बर्फ़ पे वो धूप गिरती है तो और ज़्यादा जो है तीखी हो जाती है, वो रिफ्लेक्ट करती है और उसकी वजह से हम आंखें नहीं खोल पाते। तो इसीलिए जो लोग आप देखोगे, मान लो किसी माउंटेन पे जा रहे हैं, बर्फ़ वाले माउंटेन पे जा रहे हैं, स्पेशली ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पहाड़ की चोटी पे बर्फ़ है, तो वहाँ आपको देखने मिलेगा लोग क्या करते हैं, चश्मा पहनते हैं। तो इसी तरीके से जितनी हम पहाड़ की ऊंचाई पे हैं उतनी हमें तीखी धूप मिलने वाली है। फिर तीसरा जो फैक्टर है वो है सीज़न का। हम किस सीज़न की बात कर रहे हैं। गर्मियों में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा धूप होने वाली है, बट वहीं अगर हम सर्दियों की बात करें तो सर्दियों में जो धूप है वो इतनी नहीं आती है, है ना, मतलब धूप होती भी है तो वो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती, मतलब बस यह है कि उजाला मिल रहा है हमें, बट धूप जो है वो अच्छी नहीं होती। तो हम किस सीज़न की बात कर रहे हैं वो भी डिपेंड करता है, और साथ ही साथ ड्यूरेशन ऑफ द डे, दिन कितना लंबा होने वाला है, ठीक है। अगर अर्थ का नॉर्दर्न हेमिस्फेयर सूरज की तरफ झुका हुआ है तो वो वाले एरियाज में दिन जो है वो लंबा होने वाला है, ठीक है। और क्योंकि उस टाइम पे देखो, मान लो ये सन है और ये अर्थ है। अब अर्थ का अगर नॉर्दर्न हेमिस्फेयर सूरज की तरफ होगा तो ये वाला हिस्सा ज़्यादा टाइम के लिए Sunlight रिसीव करेगा, और अगर ये ज़्यादा टाइम के लिए Sunlight रिसीव करेगा तो इसमें दिन जो है वो लंबा होने वाला है, या यूं कहें इसमें लंबे टाइम के लिए Sunlight रिसीव होने वाली है, राइट। और इस टाइम पे क्या होगा, जब नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ज़्यादा Sunlight आएगी तो सदर्न हेमिस्फेयर में दिन जो है वो छोटे होंगे और रातें लंबी होंगी, और इसका मतलब पूरे दिन में जो Sunlight है वो सदर्न हेमिस्फेयर में इस टाइम पे, इस पोजीशन पे जो लाइट है, Sunlight है वो कम मिलेगी। वहीं जब अर्थ इस पोजीशन पे पहुंच जाएगी, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो सदर्न हेमिस्फेयर है इस टाइम पे वो ज़्यादा Sunlight रिसीव करेगा, उसमें दिन लंबे होंगे, और इस टाइम पे नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में सर्दियाँ हो रही होंगी और यहाँ पे दिन जो है छोटे होंगे। इसका मतलब Sunlight जो है वो कम टाइम के लिए आएगी, जो थोड़ी बहुत आएगी भी। तो ये सारी चीज़ों पे डिपेंड क्या करता है कि Sunlight उस जगह पे कितनी होने वाली है। Due to longer duration of sunlight trees grow faster in summer. अब समर में क्या होता है कि क्योंकि ज़्यादा टाइम के लिए हमें Sunlight मिलती है तो पेड़ जो हैं वो जल्दी ग्रो होते हैं, बहुत तेज़ी से ग्रो होते हैं। क्यों ग्रो होते हैं? क्योंकि देखो जिस तरीके से हम अपना खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, इसी तरीके से पेड़ों को जीने के लिए क्या चाहिए होता है, उन्हें भी खाना चाहिए होता है और वो खाना कैसे बनाते हैं? वो खाना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से। और फोटोसिंथेसिस मतलब इसमें फोटो का शब्द आ गया, इसका मतलब इसमें Sunlight की ज़रूरत होगी। तो जितनी ज़्यादा Sunlight होती है उतना पेड़ ज़्यादा खाना बना पाते हैं, जितना वो ज़्यादा खाना बनाएंगे उतने ही ज़्यादा ग्रो होंगे। सेम हमारी तरह हम जितना अच्छा खाना खाएंगे, जितना ज़्यादा खाना खाएंगे उतने अच्छे से ग्रो होंगे। इसी तरीके से पेड़ भी जितना वो ज़्यादा Sunlight में रहेगा उतना अच्छे से ग्रो करेगा। बट इसमें भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अफेक्ट करती हैं। जैसे कि आप अगर रेगिस्तान वाले पेड़ देखो, ऐसे पेड़ देखो जो कि एकदम डेजर्ट वाले इलाके में मिलते हैं, उनकी बनावट, उनके पत्ते थोड़े अलग तरीके के होंगे। फिलहाल हम बात कर रहे हैं वेरिएशंस की ना, तो हमें उसी पे ध्यान देना है कि किस तरीके से अलग अलग जगह पे जो वेरिएशंस आती हैं पेड़ पौधों में या फ्लोरा फौना में। तो अगर हम डेजर्ट वाले एरिया की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें कैसे पेड़ देखने मिलते हैं? देखो जैसे हमें कीकर देखने मिलेगा, बबूल का जो पेड़ है वो देखने मिलेगा रेगिस्तान में। अब ऐसा क्यों होता है? कभी आपने देखा है बबूल की जो पत्तियां हैं वो बहुत ही छोटी छोटी होती हैं और बहुत ही मोटी मोटी सी होती हैं, ऐसा लगता है उसके ऊपर कोई थिक सा वैक्स टाइप कोटिंग हो रखी है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है कि रेगिस्तान में क्या होता है, बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है और पेड़ों में क्या होता है, ट्रांसपीरेशन का प्रोसेस होता है। ट्रांसपीरेशन का मतलब क्या होता है, पत्तियां जो हैं वो एक तरीके से उनमें से पानी एवोपरेट हो रहा है। अब अगर रेगिस्तान में ऐसी जगह है जहाँ पे पानी होता ही नहीं है, ऐसी जगहों पे अगर पेड़ में से पानी धराधर धूप की वजह से उड़ता जाएगा, पत्तियों में से जो पानी है वो सीधा हवा में चला जाएगा, तो फिर पत्तियों के पास नमी बचेगी कहाँ से, तो पेड़ जिंदा ही नहीं रह पाएगा। इसीलिए ऐसे इलाकों में नेचर ने कैसे पेड़ बनाए, या अल्टीमेटली क्या हुआ, जो नेचर है, जो पेड़ है, उसने अडेप्ट कर लिया कैसे कि वो अपनी पत्तियों को बहुत ही छोटी रखता है और उसके ऊपर एक कोटिंग रहती है। इससे क्या होगा, पेड़ की पत्तियों में से पानी का जो लॉस है वो कम होगा और पेड़ ज़्यादा देर के लिए जी पाएगा। इसी तरीके से कैक्टस का प्लांट देखा है, किस तरीके से कैक्टस का प्लांट बहुत ही थिक होता है, राइट, और उसकी जो जड़ें होती हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा लंबी होती हैं, नीचे तक होती हैं ज़मीन में, ताकि वो पानी को आराम से सोख पाएँ। तो ये सारे फीचर्स हम कैसे देख रहे हैं कि किसी जगह पे जिस तरीके का एनवायरनमेंट है उसी तरीके के एनवायरनमेंट में ढल के हमें वहाँ के पेड़ पौधे दिखेंगे, राइट। इसी तरीके से अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ बहुत बारिश होती है, वहाँ के पत्ते, वहाँ के पेड़ के पत्ते एकदम बड़े बड़े होंगे, एकदम हल्के हल्के होंगे, क्योंकि उन्हें टेंशन ही नहीं, रोज़ बारिश होती है, रोज़ पानी मिलता है, अगर थोड़ा बहुत पानी उड़ भी रहा है तो उन्हें क्या दिक्कत। बट ऐसे पौधे जो रेगिस्तान में रह रहे हैं भाई, उन्हें तो अपना पानी बचा के रखना पड़ेगा। तो इसी तरीके से जो Sunlight है वो क्या कर रही है, वो अफेक्ट कर रही है वहाँ की वेजिटेशन को। क्योंकि अगर जैसे रेगिस्तान है, अगेन रेगिस्तान में क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा Sunlight पड़ रही है, तो पेड़ों को क्योंकि अपने आप को बचाना है इतनी धूप से, ज़्यादा धूप होगी तो इवोपोरेशन भी ज़्यादा होगी, पत्तियों से पानी ज़्यादा लॉस होगा, लूज होगा, राइट। इसीलिए वहाँ की पत्तियाँ कैसी एकदम छोटी छोटी हैं, बहुत छोटी छोटी, ताकि ज़्यादा पानी लूज ना हो। और वो क्या होते हैं, कांटेदार पौधे होते हैं, ताकि जानवर उन्हें खा भी ना पाए। तो देख रहे हो कितनी सारी चीज़ें जो हैं एक साथ काम कर रही हैं। नेचर ने अपने आप को इस तरीके से अडेप्ट किया हुआ है कि वो उस पर्टिकुलर जगह पे चैन से जी पाए।
तो इसमें हमने समझा कि किस तरीके से जो Sunlight है वो अफेक्ट करती है किसी जगह के पेड़ पौधों को, इसी तरीके से जानवरों को भी अफेक्ट करती है। अगर जो लोग, जो जानवर हमें ऐसी जगह पे देखने मिलेंगे जहाँ बहुत ज़्यादा धूप है, वहाँ के जानवर कैसे होंगे? बड़ी ही हल्की सी स्किन वाले होंगे। ऊँट ऊँट क्या करता है? ऊँट बहुत देर तक जो है प्यासा रह सकता है, क्योंकि वो ऐसी जगह पे रह रहा है, वो ऐसी जगह के लिए बना है जहाँ पे पानी कम होता है, जहाँ पे धूप बहुत ज़्यादा होती है। तो इसी तरीके से जानवर जो हैं वो भी हमें अलग-अलग दिखाई देंगे अलग-अलग जगह के हिसाब से। अगर कहीं पे Sunlight बहुत ज़्यादा है तो उस हिसाब से हमें वहाँ के जानवर दिखाई देंगे, वहाँ के पेड़ पौधे दिखाई देंगे।